हिस्ट्री शीटर के गोडाउन में पकड़ा गया सरकारी चावल बड़ी मात्रा में बेचा जाता था गरीबों का दिवाला हिस्ट्री शीटर के गोडाउन से पकड़े 400 बोरे चावल तीन गाड़िया भी बराबत गोडाउन किये सीम माफियाओं में मचा हड़का अलिगड के थाना महुआ खेडा इलाके में गरीबों के निवाले पर डाका डालने वाले हिस्ट्री शीटर गजन्द रुफ पप्पु के दो गदाओं में बड़ी तादाद से अवैद रूप से खरीद फरोग किया जा रहा था सरकारी चावल पकड़ा गया बता जा रहा है कि सिंट्री शीटर के गज़ाउड पर बड़ी तादाद में सरकारी चावल बेच जा रहा है चावल की अवैद खरीद फरोग तो कालावजारी का काम किया जा रहा इस परिशन में यह धनीकुर मंडी की पीछे है और ओम प्रकास्ट ठकेदार का कोई एकमपाउंड है उसमें गजन दरूफ परपो जो पहले सी खाध्यान माफ्य गोसी थे इनके द्वारा यह सूचना ऐसी मिली है कि यहां पर जो है खाध्यान की जो चावल है इसकी खरीद फरोगत की जाती है कितने कट्टा लगवा होगा यह खाध्यान यह 200-200 के करीब जो है कट्टे हैं दो गाड़ियां है इसमें बरे हुए है अभी तक कोई भी ब्यक्ति नहीं आप प्रेजन्ट हुआ है और जो आपके सामने मौजूद है यह खाध्यान है तो सरकारी चावल है तो यह राशन का चा जो है इदर उदर यह लोग खरी फरोगते दंदे में ही लिपत रहते हैं क्या मुकदमा तरच किया जाएगा इनके क्लाप हाँ इसमें अवैत तरीके से काला बजारी का जो मुकदमा होगा वह तीन बटे साथ के अंतरच किया है अन्यकारवाई हुए है जिसमें एक सर्प्र कामद हुआ है जिसमें समझ जो है उठा करके उसको जब्त कर लेकिन ठीक आप आप सब इदर आईगे अज यहां पर थाना महुआ खेडा में गजेंदर पपु नामकिस्टी शीटर के गोडाउन में हम लोग ने अवैद रूप से चावल बेचे जाने को पकड़ा है और करी कि देर सो बोरियां यहां पर पकड़ी गई है कब से काम कर रहे थे लगवा कुछ जानकारी इनके बारे मिली है अभी जानकारी और एकटी करी जाएगी अभी जानकारी तो कई दिनों सो इसको ऐसा लग रहा है कि कई दिनों से यहां पर खरीद फरुद हो रही है बाकि अभ इसकाने.